हम लोग यूट्यूब पे ना लाइव आके आज इंस्टाग्राम पे लाइव आते हैं। यूट्यूब मैंने बंद कर दिया है। अभी आपको हेयर स्टाइल सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैंने सेंटर पार्टीशन कर लिया है, फिर उसके बाद एक रेडियल सेक्शन निकाल लूँगा जिसको हम ईयर टू ईयर सेक्शन भी बोलते हैं। ध्यान से देखिएगा। ओके, ये सेक्शन निकाल के मैंने यहाँ पे क्लिप कर दिया है इस तरीके से। सेम सेक्शन मैं दूसरी साइड भी निकालूंगा उसी तरीके से, और इस पे भी मैं क्लिप लगा दूंगा। ओके, दोनों साइड सेक्शन निकाल लिया है। Like this video right now guys, जितने भी लोग देख रहे हैं। अभी बैक में मुझे एक सी सेक्शन निकालना है पफ बनाने के लिए। आप इसमें यहाँ पे, ओके, यहाँ से शुरू करते हैं हम, एक इस तरीके का सी सेक्शन लेते हैं जिस पे काफ़ी कुछ किया जा सकता है। तो हम इस पे पफ बना सकते हैं, बैक पफ बना सकते हैं, कर्ल्स कर सकते हैं, काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे। तो मैं पफ बनाऊंगा, आप लोगों को दिखाऊंगा बना के कि इसको कैसे करते हैं। और नीचे वाले जो बाल हैं उनको मैं एक बार क्लिप लगा दूंगा इस तरीके से, दोनों साइड। ओके, उसके पीछे रीज़न है क्योंकि मुझे एक वे मिल जाएगा ईज़िली बालों को हैंडल करने का तरीका मिल जाएगा, जिसकी वजह से मैं ये करने वाला हूँ। ओके, मैंने यहाँ क्लिप लगा दिया, ऊपर वाले बाल मैं सेक्शन बाय सेक्शन इसमें बैक कोम करता जाऊंगा। हेड हल्का सा डाउन कर देंगे यहाँ पे हम क्लाइंट का। ओके, बैक कॉम किया, फिर हेयर स्प्रे लगाया इस तरीके से और छोड़ दिया। ठीक है, फिर से देखिएगा, नया सेक्शन लिया, कॉम किया, बैक कॉम किया। बैक कॉम जितना डीप होगा ना, मतलब जितना रूट्स के पास होगा उतना अच्छा है। और हमेशा स्प्रे लगाना मत भूलिएगा, स्प्रे ज़रूरी है। स्प्रे लगाएंगे तो आपके क्लाइंट के बालों में अच्छा बाउंस रहेगा और लॉन्ग लास्टिंग टिका रहेगा वो बाउंस। ठीक है, फिर से एक और सेक्शन लिया मैंने उसी तरीके से, यहाँ पे देखते जाइए। मैं बाउंस देने के लिए, वॉल्यूम देने के लिए, फेस को लंबा दिखाने के लिए यहाँ पे हम लोग बैक कॉमिंग कर रहे हैं। ओके, फिर से अब मेरे पास है फ्रंट वाला सेक्शन जो कि हमें दिखेगा सामने से, इसलिए इस पे ध्यान से बैक कॉमिंग करनी है कि ये बालों में <coughs> आपका कोम आर पार नहीं होना चाहिए। मैं कॉम करूंगा, देखिए बैक कॉम देखते जाइए, हाँ आगे की तरफ मेरा कॉम नहीं जाना चाहिए। आगे की तरफ कॉम जाएगा तो क्या होगा, आपका बैक कॉमिंग जो है वो फ्रंट पे दिखेगा, फ्रंट पे नहीं दिखना चाहिए बिल्कुल भी। फिर से मैंने इन सारे बालों को कॉम कर लेना है अच्छे से, फिनिश कर लेना है बालों को अच्छे से। अब यहाँ पे इस तरीके से पकड़ूंगा, जितना हाइट चाहिए हम इसमें हाइट क्रिएट कर देंगे। मैं सामने देखूंगा, यहाँ पे देख के हम लोग हाइट बना देंगे जितना भी हाइट चाहिए। ये सब टू क्लाइंट कि उनको कितना हाइट चाहिए यहाँ पे। ओके, दिख रहा है सबको? इसको साफ करेंगे। मैंने इस तरीके से पकड़ा, हाइट पे लेके गया, थोड़ा सा हाइट पे लेके गया, और हाइट लेके जाना, और हाइट पे लेके जा सकते हैं इस तरीके से। मैं हमारी पिन लूँगा, यहाँ पे यू पिन लगा दूंगा दोनों साइड। हाँ, मैं दोनों साइड लगा दूंगा यू पिन। जैसे ही यू पिन लग जाती है, एक एक और लगा देते हैं, वन मिनट। आप थोड़ा इसको पुल अप कर सकते हैं, आपको लगता है कि आपको हाइट और ज़्यादा चाहिए, आप पुल कर सकते हो इस तरीके से। ओके, क्लियर। अभी इन बालों में मुझे थोड़े से यहाँ से बाल हमें छोड़ देने हैं, ये वाले बाल, ओके, इस साइड। और ये जो बाल बचे हैं मेरे पास, एक सेक्शन लूँगा यहाँ पे इस तरीके से। हम इसमें ब्रेड बना सकते हैं, इसमें ट्विस्टिंग कर सकते हैं, इसमें रोप बना सकते हैं, डिपेंड करता है आपको क्या बनाना है। तो मैं रोप सेक्शन लेके चलूँगा। देखिए यहाँ पे एक बार, ठीक है, जैसे ही दूसरा उठाने जाऊँगा फिर थोड़े से बाल इसमें ऐड कर लूँगा, देखते जाइए। ओके, फिर ये इधर लेके आया, ये उठाने जाऊँगा, फिर थोड़े से बाल ऐड कर लूँगा इसी तरीके से। हाँ, अब ये हेयर फिर से थोड़े से बाल हम ऐड कर लेंगे, फिर से थोड़े से बाल ऐड कर लेंगे। अगेन हम थोड़े से बाल ऐड कर लेंगे। एक बार और हम थोड़े से बाल ऐड कर लेंगे। एंड लास्ट टाइम जो हमारा एक सेक्शन बचा हुआ है उसमें ये बाल ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे एक तरह का मैंने सेक्शन बनाया है। अभी इसको क्या करना है, ये बनाने के बाद हम रोप टेक्निक यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे। तो इसको मैं पुल करूँगा इस तरीके से, ओके। ये जो सेक्शंस हैं ये आपको पुल करने हैं ताकि ये क्लीन दिखाई दे सकें, ओके। जो हमने ब्रेड बनाई है उसको पुलिंग टेक्निक ज़रूरी है। अब पुलिंग के पीछे रीज़न है मैं पुलिंग क्यों कर रहा हूँ, इसको और अच्छे से दिखाने के लिए, ओके। तो मैं पहले यू पिन यूज़ करूँगा, यू पिन लगा दूंगा बालों में यहाँ पे, ताकि हम इस पुलिंग टेक्निक का फ़ायदा ले सकें। वो कैसे, अब ये पुल किया था हमने, इसको यूज़ करना है हमें अच्छे से, शेप देना है with the help of U pin. यहाँ पे यू पिन लगाया इस तरीके से, फिर एक और यू पिन लिया, देखते जाइए बिल्कुल ध्यान से, सबको दिख रहा है। फिर नेक्स्ट सेक्शन पे यू पिन लिया, इस तरीके से लगाया, ओके। फिर ये सेक्शन पे मुझे ये सिर्फ फिनिश लाइन दिखाने के लिए मैं यू पिन लगा रहा हूँ। यू पिन लगाऊंगा, हेयर स्प्रे करूंगा, क्लीन करूंगा, ताकि ये जो लाइंस मैं बनाई हैं मैंने वो अच्छे से क्लियरली दिख पाएँ, ओके। फिर से ध्यान दीजिएगा इस एरिया में फिर से मैंने यू पिन लगाया। हर एक पार्ट पे आपको इस तरीके से यू पिन लगा देना है ताकि आपका जो सेक्शन है वो अच्छे से डिफाइन हो, अच्छे से दिखे। मैं काफ़ी सारी यू पिन यूज़ करता हूँ जब भी हम ऐसी कुछ लाइंस क्रिएट करते हैं। अब दिख रहे हैं कि ये लाइंस और अच्छे से विजिबल हो जाएंगी, देखते जाइए। जस्ट सी इट। और इसको क्लीन ज़रूर कर दें, इन बालों को क्लीन ज़रूर कर दें स्प्रे करके, ओके।
ये पीछे तक ऐसे ही हम लोग लाइंस को क्लीन करेंगे। ये स्प्रे जो है वो मुझे चढ़ती है, इसलिए मुझे इससे ज़्यादातर टाइम खांसी आती रहती है जब मैं ये करता रहता हूँ हेयर स्टाइल। अब यू पिन के पीछे हम एक बॉबी पिन लगा देंगे ध्यान से, ताकि ये हेयर स्टाइल ऐसा का ऐसा ही रहे और हम अपना काम, और ये यू पिन अभी निकालेंगे नहीं हम, ये वाली यू पिन नहीं निकालेंगे, ये वाली यू पिन निकालेंगे। अभी एक साइड हो चुका है, इस साइड भी सेम आप बना सकते हैं। कैसा लग रहा है आप लोगों को ये अभी तक पसंद आया? सेम थिंग मैसेज करके बता दीजिएगा मुझे कैसा लग रहा है ये part. Will do other side, ध्यान से देखिएगा, मैं अदर साइड पे भी जैसे वो पार्ट मैंने छोड़ा था यहाँ पे, <coughs> एक्सक्यूज मी, ये पार्ट भी छोड़ दूंगा। और टॉप के पोर्शन में सेम उसी तरह या तो आप यहाँ पे रोप पोर्शन बना सकते हो इस साइड भी अगर आपको बनाना है, नहीं तो इसको हम स्प्रेडिंग टेक्निक भी यूज कर सकते हैं। ओके, मैं तो बोलूँगा सेम बनाओ, क्योंकि हमने उस साइड बनाया है तो इस साइड भी सेम होना चाहिए। तो मैं इसको दो पार्ट में रोप टेक्निक, तीन पार्ट में हम डच ब्रेड बना सकते हैं इसके अंदर। चलिए एक साइड हम डच ब्रेड बनाते हैं, ठीक है, एक साइड हम रोप टेक्निक यूज करते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं डच ब्रेड सिर्फ आपको एक आइडिया देने के लिए, <coughs> तो यहाँ पे कितने सेक्शन लेंगे हम, तीन, टोटल तीन पार्ट लेंगे इक्वल मात्रा में। इक्वल मात्रा बोल रहा हूँ, इक्वल पोर्शन। <coughs> ओके, अब ध्यान से देखिएगा इसको, बहुत ज़्यादा ध्यान से। जब भी कोई सेक्शन लेना है वो नीचे से आएगा इस तरीके से। ओके, यहाँ पे भी नीचे से। अब एक एक तो मैंने कर दिया नीचे से, ध्यान से देखिएगा, ये नीचे से लिया तो मैं यहाँ से थोड़े बाल ऐड कर लूँगा। ओके, अब ये साइड नीचे से लेना है तो इस साइड से बाल थोड़े ऐड कर लेने हैं। फिर से एक सेक्शन नीचे से लेना है और इसमें बाल ऐड कर लेने हैं। आप थोड़ा टाइट ही रखिएगा बालों को। इस साइड से भी सेम थिंग हम ऐड कर लेंगे। देखते जाइए ज़रा ध्यान से।
ओके, मैं इसको थोड़ा पीछे लेके आऊँगा ताकि मुझे बाल पीछे दिखाने हैं। उसी तरीके से इसमें बाल ऐड करता जाऊँगा दोनों साइड। ओके, थोड़े थोड़े। अब देखिए ध्यान से, मैं ये बाल पकड़ रहा हूँ इन बालों के नीचे से, सेंटर पार्टीशन वाले बालों के नीचे से। अब यहाँ पे रखा, फिर सेंटर पार्टीशन वाले बालों के नीचे से ये बाल पकड़े और बैक से भी हेयर लिए, फिर सेंटर पार्टीशन वाले अगेन सेम थिंग उसी साइड। चलिए, हमारा जो ब्रेड है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बन गया है। मैं थोड़ा और लंबा खींचूंगा इसको। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको खींचना है यहाँ पे इस तरीके से। पुलिंग करना ज़रूरी है, कोई भी ब्रेड बनाते हो आप वो पुलिंग के बिना अच्छी नहीं दिखेगी। <coughs> ओके, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पुल कर लो बालों को और फिर उसके बाद इसको बैक में, यहाँ पे बैक में उसी जगह पे जहाँ पे हमने वो, अ, दूसरी लगाई थी पिंस करके, उसी जगह पे ये भी लगा देंगे हम। बट इसको थोड़ा आप ध्यान से, अगर आपको लगता है थोड़ा और खींचना है, आई I mean mean, थोड़ा और बनाना है ब्रेड, तो थोड़ा और बना लीजिए। अब उसके बाद यहाँ पे इसको यू पिन की हेल्प से मैं थोड़ा लगा दूंगा इस तरीके से। अगर और खींच के लगाना है, लेट मी डू दैट, इस तरीके से। मुझे ब्रेड अच्छे से दिखाने के लिए पुल ज़रूर करें, पुल ज़रूर करें, पुलिंग टेक्निक ज़रूर यूज़ करें, तो ये ब्रेड अच्छे से तभी डिफाइन होगी। दिख रही है आप लोगों को अच्छे से, है ना? तो यहाँ पे एक साइड ब्रेड है, एक साइड रोप टेक्निक है। अब ये ब्रेड को और अच्छे से कैसे दिखा सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। मैं फिर से अपनी यू पिन्स का कमाल दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे यू पिन ली, इस तरीके से मैं ऐड करता जाऊँगा अपनी यू पिन को और बिठाता जाऊँगा बालों को, ताकि वो बाहर उठी हुई ना दिखे जो हमारी पोनी की है हमने, जो हमने डच ब्रेड की है। इसको डच ब्रेड बोलते हैं। अगर आप, अ, को नहीं पता तो मैं बता दूं, ये उल्टी ब्रेड होती है। जो हम सीधी ब्रेड करते हैं उसका बिल्कुल ऑपोजिट तरीके से करना पड़ता है इसको, नीचे की तरफ से। यस, काफ़ी लोग करते होंगे ऑब्वियसली, क्योंकि ये बहुत कॉमन है और कुछ लोगों को नहीं पता होगा, तो मैं इसका नाम आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ। ये देखिए कितने अच्छे फ्लावर्स होने चाहिए, ये फ्लावर्स बनेंगे तभी ये अच्छे दिखेंगे। और फिर इसके अंदर हम स्प्रे कर देंगे उसी तरीके से। इस, इस फ्लावर्स को और अच्छे से दिखाने के लिए पुल करना बहुत ज़रूरी है। बार-बार बोलता हूँ मैं आप लोगों को कि पुलिंग टेक्निक यूज़ करते जाओ। अब इसमें स्प्रे कर दीजिए। जैसे ही स्प्रे हो जाएगा, आपके जो बाल बाहर निकले हुए हैं उसको आप क्लीन कर लो, ठीक है। तो ये हमारा एक साइड पोनी हो गया, देखिए एक साइड हो गया हमारा Dutch braid and other side हो गया हमारा, ठीक है, रोप, रोप ब्रेड बोलते हैं। तो ये साइड की पिन्स मैं निकाल लूँगा क्योंकि ये फिक्स हो चुका है, इसको रखने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने रोप वाला ब्रेड बनाया था उसके अंदर मैंने यू पिन लगाई थी, वो यू पिन मैंने निकाल के अपने बॉक्स में वापस रख ली क्योंकि मैं बाद में यूज़ करूँगा। तो ये देखिए कितना अच्छा दिखाई दे रहा है, नहीं एकदम लेयर्स आ गई हैं इसके अंदर। अभी बैक पे हमने ये जो ब्रेड थी, ब्रेड के ऊपर भी मुझे बॉबी पिन लगानी है, बाकी हैं अभी, क्योंकि हमने सिर्फ यू पिन लगाई थी जिसकी वजह से हमारी ब्रेड जो है टिकी हुई थी। ये ऐसा बहुत होता है जहाँ पे बाल ज़्यादा होते हैं वहाँ पे यू पिन काम नहीं करती है, तो आपको दो बार यू पिन लगाना पड़ता है, एक नीचे से एक ऊपर की साइड से। तो ध्यान से देखिएगा, मैं पिन को खींच रहा हूँ। काफ़ी लोग क्या करते हैं, अभी ना कोविड का टाइम है तो ये मुंह में डालते हैं पिन, मुंह में डाल के खींचते हैं या खोलते हैं, वो मत करिए। मैं भी पहले करता था, आफ्टर कोविड आपको क्लाइंट सिखा जाते हैं, क्लाइंट बताते हैं कई बार, और मैंने उससे पहले ही छोड़ दिया था। क्लाइंट बोले तो इट्स बेटर कि आप वो आदत जो है वो छोड़ दें ताकि आपके क्लाइंट को बुरा ना लगे। ओके, तो यहाँ पे पिन लगा दी है, सारा पोर्शन यहाँ पे आ गया। अभी बैक में आप कुछ भी बना सकते हैं, कोई भी जूड़ा बना दें, कर्ल्स करके छोड़ दें, कर्ल्स भी अच्छे लगेंगे। ऐसे ही सिर्फ कर्ल्स कर दें और छोड़ दें दोनों साइड आगे, तो बहुत अच्छे लगेंगे जो मैंने कर्ल बनाए थे। बट अभी हमारा सिर्फ फ्रंट का पोर्शन बाकी है जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ आज। बहुत अच्छा है, बहुत मज़ेदार है, ध्यान से देखिएगा।
यहाँ पे मैंने बालों को पकड़ा इस तरीके से, ये यहाँ पे ये आप इस तरीके से खींच सकते हैं। जैसे ही खींचे इस पे स्प्रे करिए दोनों साइड एंड फिर इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए इस तरीके से, ठीक है। अभी भी उतना अच्छे से नहीं हो रहा है, फिर से वेट करिए, स्प्रे करिए दोनों साइड एंड अगेन इसको मिक्स करिए, इसको साफ करिए, फिनिश करिए। जैसे ही फिनिश कर देंगे इसमें हम लगा देंगे एक यू पिन यहाँ पे इसको होल्ड करने के लिए। बाकी सारे बाल मैंने पकड़े और ये बालों को यहाँ पे आप इस तरीके से कोई शेप दे सकते हैं, थोड़ा स्प्रेडिंग कर सकते हैं इस तरीके से। ध्यान से देखिएगा। अभी आपको इसको सेट करना है ताकि ये ऐसे ना लगे कि ये गिरा हुआ है नीचे की तरफ। इसको मैं यहाँ पे यू पिन लगा दूंगा थोड़ा ऊपर उठाने के लिए। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे पोर्शन ज़्यादा गैप है, ये पोर्शन ज़्यादा गैप दिख रहा है मुझे सामने कैमरा में से। हम्म, अभी ठीक है, आ ही जाता है वो, चलिए कोई बात नहीं। अभी भी मैं सिर्फ यू पिन से ही इसको टक करूंगा पीछे की तरफ और ये वाले बालों को थोड़ा खींच के यहाँ पे देखिएगा इस तरीके से छोड़ देंगे ताकि हमारा जो फ्रंट पोर्शन है उसको और अच्छे से दिखाया जा सके, ठीक है। I am sorry, अगर आप मुझे एक्चुअली सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही है तो मैं इसको दोबारा करूँगा। होता है ऐसा समटाइम्स ना, आप करते हो मुश्किल होती है। आप दोबारा से क्या करोगे, कॉम करोगे उन्हीं बालों को। अगर आपकी स्प्रे जो है वो आराम से निकल जाएगी, रहेगी नहीं बालों में, डोंट वरी। आप डरना मत ऐसे में कि सर बाल तो चिपक गए, ऐसा कुछ नहीं होगा। हम बालों को उसी तरीके से यहाँ पे रखेंगे, देखिए यहाँ पे पकड़े हुए हैं, ओके, ऐसे खींच लेंगे बाहर की तरफ, स्प्रेड करना बोलते हैं इसको। स्प्रेडिंग करेंगे अगेन एंड अगेन। यहाँ पे हाथ रखिए, इसका पार्टीशन बैक का है, ये भी कांड होता है कभी-कभी। आपकी डम्मी की ग्रोथ भी ऐसी होती है ना, वो बाल एकदम स्टबन होते हैं, वो एक ही जगह पे रहते हैं। चलिए मैं दूसरी साइड ट्राई करता हूँ। Let's do this guys. हम्म, अभी बना है परफेक्टली। यस, सी अभी एकदम परफेक्ट शेप आया है। सी टाइम के साथ होता है, एक ही टाइम पे नहीं आता है कुछ भी। इसको मैं थोड़ी देर वेट करूँगा, थोड़ा ब्लो कर सकते हैं आप, ये इसी जगह पे रहेगा, कहीं नहीं जाएगा। अभी मैं कॉम करूँगा बाकी सारे बालों को। जस्ट सी वन मिनट, मेरा कॉम, मैं कॉम करूँगा, ध्यान से देखिएगा इन साइड वाले बालों को क्या करना है मुझे। इस तरीके से हम एक शेप बनाएँगे, क्रिएट करेंगे शेप को। ओके, इस पे आप लगा देंगे यू पिन। अब इसको क्लियर करना है, फिनिश देना है मुझे, तो आई डू, और इसको थोड़ा सा इस तरीके से उठा सकते हैं यहाँ पे, ताकि ये एकदम फेस के साथ टच ना हो। ठीक है, यहाँ से भी उठाना पड़ेगा आपको थोड़ा सा, क्योंकि ये ज़्यादा ही ऐसा लगेगा कि जैसे you know नीचे बेंड हो गया। हम्म, यस, अभी ठीक है।
अब ये चीज़ आप रियल हेयर में भी बना सकते हो, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मैंने फ्रंट का दिखाना था आप लोगों को, ज़्यादा यही ट्राई करता हूँ कि फ्रंट पे कुछ क्या बना सकते हैं आप, वो दिखाऊं। यहाँ ब्रेड है, Dutch braid, other side puff बना दिया है, तीन चार चीज़ें मैंने इसमें क्रिएट कर दी हैं एक ही टाइम पे, राइट। समझ में आया आप लोगों को? क्लियर हुआ? इजी था ना?